कुछ हुआ है बीते सत्र में अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, किन इवेंट्स पर रखनी है नजर, बताने के लिए दीपांशु मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। दीपांशु, मॉर्निंग। आपने पहले ही कल बताया था कि इवेंट लोडेड वीक है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के लिहाज से भी, कहाँ नजर रहेगी और कल कैसा परफॉर्मेंस था?
एब्सोल्युटली इवेंट लोडेड वीक है, इवेंट लोडेड डे है। आज आप काफी सारे इंपॉर्टेंट नंबर्स और एक्शन देखने वाले हैं, बट ऑफ कोर्स थोड़ी सुस्ती का माहौल आपको दिख रहा है। कोई ऐसी बड़ी चिंता की बात नहीं है। बड़ा इवेंट आ रहा है ऑफकोर्स Fed की पॉलिसी, उससे पहले थोड़ा हल्के हुए हैं अमेरिकी बाजार, वो भी सिर्फ IT stocks में आपने ज्यादा गिरावट देखी। डाउ फिर भी नब्बे अंक ऊपर ही बंद हुआ और बहुत ही सीमित, ये सिर्फ 200 पॉइंट की रेंज में आपने डाउ पर कारोबार होते हुए देखा है। यही पिछले हफ्ते हम देख रहे थे 600-600 पॉइंट्स की रेंज में कारोबार होते हुए देखा था। तो उस बीच हल्की फुल्की बढ़त के साथ डाउ बंद हुआ और कल जब हमारे बाजार बंद हो रहे थे तो डाउ थोड़ा ऐसा ही एक्शन दिखा रहा था, तो कोई ज्यादा सरप्राइजिंग एक्शन नहीं है। बट हाँ, कुछ फैक्टर्स हैं जिस पर बाजार की नजर बनी रहेगी। एक तो लगातार दूसरे दिन IT में आप गिरावट देख रहे हैं, वहां पर आप रखिए नजर। बॉन्ड यील्ड की 2.8 परसेंट के नीचे है, वहां से कोई परेशानी नहीं है। आज से Fed की दो दिवसीय बैठक शुरू हो रही है आ, और अनुमान एक परसेंट की हाइक का थोड़ा बढ़ा है। कल 80 परसेंट मान रहे थे पौन परसेंट की हाइट होगी, हाइक होगी, आज 77 परसेंट मान रहे हैं पौन परसेंट की हाइक होगी, वहीं 23 परसेंट मान रहे हैं कि करीब एक परसेंट की हाइक हो सकती है। स्पेसिफिकली uh, कल के अगर एक्शन की बात करें तो बैंक्स और एनर्जी शेयर्स, यहां पर आपने खरीदारी देखी, IT में सुस्ती थी, बट भारी गिरावट आपने across the board retail stocks में देखी और उसकी एक वजह है Walmart, सबसे बड़ी रिटेल कंपनी वर्ल्ड की। इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने अपनी प्रॉफिट और सेल्स गाइडेंस घटाई है आने वाले क्वार्टर्स के लिए, आने वाले साल के लिए इन्होंने अपनी गाइडेंस घटाई है और उसके दम पर शेयर 9 परसेंट कल आपको टूटते हुए दिखा है। इनका कहना है कि जिस तरह से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, कंज्यूमर्स की मांग पर असर आ रहा है, फूड इन्फ्लेशन काफी तेजी से बढ़ा है। अब फूड पर तो आप खर्चा ज्यादा कम नहीं कर सकते, एक फिक्स्ड आपकी डिमांड रहती है, बट जो बाकी कंजम्पशन है, डिस्क्रेशनरी डिमांड है, वो गिरते हुए देख रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स में ये कह रहे हैं कि गिरावट आ रही है, आ, कपड़ों की लोग कम खरीदारी इस समय कर रहे हैं, बाकी डिस्क्रेशनरी आइटम्स की खरीदारी अब कम होती हुई दिख रही है, जिसकी वजह से उन्हें आने वाली परफॉर्मेंस में प्रेशर दिख रहा है। और क्योंकि Walmart ने गाइडेंस घटाई है तो अक्रॉस द बोर्ड जो बाकी रिटेल स्टॉक्स है वहां पर भी आपने गिरावट देखी है। target एक और बड़ा रिटेल ग्रुप पांच परसेंट लुढ़का है, Amazon चार परसेंट नीचे था, costco दो परसेंट नीचे है और अक्रॉस द बोर्ड जो रिटेल चेन है वहां पर आपने दबाव बनते हुए दिखा है। तो मुनाफे की गाइडेंस और आगे की सेल्स गाइडेंस घटाने की वजह से आपने देखा रिटेल शेयर्स में प्रेशर आया और क्योंकि यूएस कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी है, रिटेल पर काफी बड़ा फोकस रहता है, तो ये एक चिंता का विषय बन सकता है। इसके साथ ही आपने देखा आज की अगर मैं बात करूं तो ऑफकोर्स Alphabet और Microsoft दोनों दिग्गज IT companies के नतीजे आने वाले हैं। CocaCola, McDonalds और जीएम के भी नतीजे आते हुए दिखेंगे। कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डेटा आने वाला है, नई घरों की बिक्री का आंकड़ा आने वाला है। तो Fed पॉलिसी से पहले कई सारा इंपॉर्टेंट आंकड़ा और कई सारे इंपॉर्टेंट नतीजे भी आने वाले हैं जिस पर बाजार का फोकस बना रहेगा। यूरोप की बात करें तो यहां पर भी मिला जुला एक्शन दिखा। कच्चा तेल कल दो परसेंट बढ़कर एक सौ पांच पर आ गया, बट ज्यादा बड़ा एक्शन आपको नेचुरल गैस में आते हुए दिख रहा है और आज नेचुरल गैस पर रखिएगा नजर, क्योंकि जो चिंता थी कि रशिया सप्लाई रोक देगा वो चिंता चली गई थी। 40 परसेंट सप्लाई जो पहले था उन्होंने वापस रिज्यूम कर दिया। आज एसोसिएटेड प्रेस एपी की एक रिपोर्ट आई है जो कह रही है कि नेचुरल गैस का सप्लाई रशिया फिर से काट सकता है, 20 परसेंट कर सकता है, यानी कि करंट सप्लाई को आधा परसेंट कर आधा कर सकता है रशिया, क्योंकि वो कह रहे हैं कि अभी भी मेंटेनेंस इश्यूज आ रहे हैं पाइपलाइन में। अब क्या सच में ये मेंटेनेंस इश्यूज हैं या फिर कुछ मैसेज रशिया सेंड करने की कोशिश कर रहा है, वो तो हमें नहीं मालूम, बट डेफिनेटली एक चिंता का विषय बन रहा है और इसलिए natural gas across the board सब कॉन्ट्रैक्ट्स में आपने कल बड़ा उछाल आते हुए देखा है। तो ये एक फैक्टर है जिस पर बाजार की नजर बनी रहेगी। यहां पर सोने पर रखिए नजर, कल तेज गिरावट हुई है, 1720 डॉलर पर आ गया है। आज यहां पर फोकस रहेगा। चांदी जैसा आप बता रही थी सात हफ्ते के निचले स्तर पर है। डॉलर इंडेक्स तीसरे दिन सुस्त रहा। बेस मेटल्स में कल गिरावट थी पर एग्री कमोडिटीज में कल एक बाउंस बैक आया। तो नेचुरल गैस इस पर रहेगी नजर, Fed की बैठक उस पर रहेगी नजर, एंड ऑफकोर्स जो Walmart ने गाइडेंस घटाई है उसका इंपैक्ट कल बाजार पर दिखा है, शायद आज भी थोड़ी सुस्ती वहां से आ सकती है।
हम्म तो काफी असमंजस मार्केट में क्लियरली दिखाई दे रहा है और होना भी चाहिए, क्योंकि Fed की बैठक एंड ऑफ कोर्स अमेरिकी जीडीपी, ये कुछ आंकड़े हैं जो आगे निर्धारित करेंगे कि क्या रिसेशन वाकई में हमें परेशान करने वाला है and of course rate hike कैसी दिखेगी। शुक्रिया दीपांशु वो पूरी डिटेल्स रखने के लिए।